नमस्कार दोस्तों DM tech में आपका स्वागत है। तो आज मैं आपको बताने वाला हूँ फ़ोन रीसेट कैसे करते हैं, I mean factory data reset कैसे करते हैं। तो क्या होता है, हम जैसे कि फ़ोन हमारा हैंग करता है तो हैंग करता है तो हम क्या करते हैं, सीधा उसको रीसेट कर देते हैं। रीसेट करने के बाद जो दिक्कत आता है वो है सेटअप का। तो सेटअप करने के लिए क्या होता है, एक ही चीज़ फेस करने को मिलता है, डायरेक्टली सेटअप होता नहीं। तो सेटअप क्यों नहीं होता, आइए जानते हैं। तो सबसे पहले हम ओपन कर लेते हैं फ़ोन का सेटिंग। सेटिंग ओपन करने के बाद इसमें देख लेते हैं क्या, यूज़र एंड अकाउंट, इसमें दे दिया गया है क्या आपका गूगल अकाउंट। गूगल अकाउंट को सबसे पहले हमारे फ़ोन से रिमूव करना होता है। ये जब तक कि हम रिमूव नहीं करेंगे तो लास्ट में जो है सेटअप के टाइम हमको गूगल आईडी एड्रेस ये सब मंगेगा, उसके बाद जो है सेटअप करने में हमको दिक्कत जाएगी। तो हम इसको सबसे पहले जो है रिमूव करेंगे। ये रिमूव अकाउंट करने के बाद आपको जो है वापसी से एडिशनल सेटिंग में जाके इसको जो है रीसेट करना है। नहीं भी आप डायरेक्टली अगर रीसेट कर दिए विदाउट गूगल अकाउंट रिमूव किए तो आप जो है सेटअप नहीं कर पाएंगे। सेटअप करने के लिए आपको जो है अपना फ़ोन जो है सॉफ्टवेयर कराना पड़ जाएगा। तो वही है कि आपको सबसे पहले करना होगा क्या, अकाउंट रिमूव, उसके बाद जो है factory data reset. Factory data reset पे जाएंगे तो इसमें जो है बहुत सारा ऑप्शन दे देता है, जिससे कि क्या होता है, फ़ोटोज़ डिलीट नहीं होते हैं, कॉन्टैक्ट डिलीट नहीं होते, कई बार ऐसा ऐसा कई बार होता है। तो ये तीन कई फंक्शन दे दिए गए हैं, जिसमें क्या है, नेटवर्क रीसेट दिया हुआ है, सिस्टम सेटिंग दिया हुआ है, इरेज डाउनलोड ऐप डेटा दिया हुआ है। तो अपने को ये चौथे वाला फंक्शन क्लिक करना है। चौथे वाले फंक्शन में दे दिया गया क्या, इरेज ऑल डेटा, मतलब कि ये जैसे ही हम फंक्शन ओपन करते हैं तो इसमें जो है डिलीट करने का, इरेज ऑल करने का ऑप्शन आता है। जैसे ही अपन इरेज ऑल करते हैं तो ये जो है हमारा फैक्ट्री डेटा रीसेट हो जाता है, मतलब कि ए टू जेड पूरा डेटा क्लियर। तो यही प्रोसेस करना होता है आपको। जैसे कि अपन डायरेक्टली अगर रीसेट मारे तो आपको सेटअप के लिए आपकी नज़दीकी शॉप में जाना पड़ेगा, नहीं में सॉफ्टवेयर कराना पड़ेगा, ऐसा बहुत सारा प्रॉब्लम आएगा। तो बी केयरफुल, थैंक यू. ऐसे बहुत सी जानकारी जानने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, फॉलो करें, लाइक करें और आगे दोस्तों में भी शेयर करें। Thank you, thank you very much.